एपिसोड में दी गई जानकारी विभिन सूद और अध्यन पराधारित है फिर भी चैनल इसके सौपसद सही होने का दावा नहीं करता। दोस्तों आज हम आपको भारत में पलने वाली देसी नसल की गाये सिंधी या रेट सिंधी तथा हर्यारवी गाये के विसे में बताने जा रहे हैं। इस नसल की गायों की आप पहचान कैसे करेंगे और इन गायों की क्या विसेश्था है ये गाय कितना दूद देती हैं ये सब कुछ हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं आप से आगरे हैं इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वेल आइकॉन को दबा दें ताकि अन वीडियों के सारे अपडेट्स आप तक बहुत सकें दोस्तो सबसे पहले हम बात करते हैं देशी नसल की हर्याडवी गाय के बिसे में ये गाय कहां पाई जाती है ये गाय हर्याड़ा प्रदेश के रोह तक हिसार करनाल और दिल्ली के आसपास के छित्रों में पाई जाती है इस गाय का चेहरा लंबा, सक्रा तथा पूल के बीच में उभरा हुआ होता है इसके सींग तथा कान काभी छोटे होते हैं उसी अनुपात में इसका गल कंबल और सीथ भी छोटा होता है हर्याडवी गाय की तचा काभी पतली और मुलाइम होती है इस गाय का रंग सफेद एवं खलका भूरा होता है पूछ के विसे में बात करें तो काले गुच्छे वाली बहुत सुन्दर होती है इसकी लंबाई होक के नीचे तक जाती है इस नसल की गाय दूद काफी अधिक मात्रा में देती है अब यद हम सिंधी या रेट सिंधी गाय की बात करें तो रेट सिंधी गाय मुकता सिंध प्रांत में पाई जाती है इस गाय का सरीर मध्यम आकार का चुना बंधा हुआ होता है इसका कलर लाल एवं डार्क ब्राउन होता है सीधे सुभावाली सिंधी गाय का अडर पूर बिक्सित होता है ब्यात के समय इसका अडर पूरी तरह से फूल जाता है इसके कानों का आकार मध्यम और लटकने वाले होते हैं सींग भी काफी छोटे और मजबूत होते हैं इसका गल कंबल लटकता हुआ होता है इसका सीथ काफी बिक्सित होता है तो दोस्तों ये छोटी सी किंट अतिमहत पूर जानकारी आपको कैसी लगी ये कमेंट्स करके जरूर बताएं इसके अगले पार्ट से हम दंगा तीरी और थार पार कर गायों की पहचान की वेसे में बताएंगे